कि 30.11.2021 को वादी श्रीराम की तेहरीष पर 363 का मुकदम पंजिकरित किया गया था वादी ने बताया था कि उनकी पुत्री जो कुछ खेंने के वाहने से गई है घर वापस महीं लौती है इस पर दतकार पुलिस द्वारा मुकदम पंजिकरित किया गया था और घर्टना स्था का दिरिक्षन किया गया था लगबब पांच बिन बार पांच बारा दो जर्टिस को पुलिस को यह सूचना प्राथ हुई उसी लड़की का शव जाड़ियों के पास मिला है इस पर पुलिस द्वारा घर्टना का इलिक्षन स्थाल किया गया फील्ड इनिट द्वारा भी पुलिस को यह सूचना प्राप्थ हुई थी कि एक लड़की घर से खेलने के बहाने चली गई है इस पर ततकाल वादी की तहईर पर 364 का मुकदमा कायम किया गया था दिनांग 5-12-2021 को उसी लड़की का शव जाड़ियों के पास मिला था इस पर ततकाल पुलिस द्वारा घर्टना का इलिक्षन स्थाल किया गया फील्ड जूनिट और डॉक स्कॉर्ट से कुछ महटपून साख जुटाए गए और आज उसी घर्टना का खुलासा हुआ हो रह है नामजद अभियुक्त बच्चला ने घर्टना को कबूला और उसने यहां बताया कि रोज रोज की आपस में उनके विवाद होते थे इसलिए नशे के हालत में उसने लड़की का गड़ा दबा कर हत्या कर दी गई है और आवशक विदिक कारवाई की जा रही है हुआ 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 है